हेलो दोस्तों, एक बार फिर मैं आपके साथ एक नई क्लास के साथ आया हूं। दोस्तों आज हमारी CPCT MS Excel की नौवीं क्लास है। दोस्तों आइए देर ना करते हुए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, एक्सेल वर्कबुक खाली स्थान का संग्रह है। ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शंस हैं ए चार्ट, बी वर्कशीट और सी वेब पृष्ठों और डी दोनों वर्कशीट चार्ट। इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह फर्स्ट ही हो जाएगा, यानी दोनों वर्कशीट वर्कशीट चार्ट का संग्रह है। आइए चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल पर किसी भी फॉर्मूले का उपयोग करने से पहले लगाना अनिवार्य है। देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं दोस्तों। ए है बराबर, बी माइनस और सी दोनों तरफ से कोष्टक बंद और डी स्टार। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह दोस्तों वह हो जाएगा यानी ए, यानी इक्वल लगाना बहुत ही जरूरी और अनिवार्य होता है, यानी बराबर। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। तीसरा क्वेश्चन है हमारा हमारा बराबर सम दोनों तरफ से कोष्टक बंद फॉर्मूला अंकों को खाली स्थान के लिए उपयोग किया जाता है। बराबर सम दोनों तरफ से कोष्टक बंद फॉर्मूला अंकों को खाली स्थान के लिए उपयोग किया जाता है। तो सम का उपयोग किसके लिए किया जाता है आपको मालूम ही होगा। क्वेश्चन एक दो बार और करा चुका हूँ ये। देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या है। जोड़ने के लिए बी है, घटाने के लिए और सी है हमारा गुणा करने के लिए और डी है भाग के लिए। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा जोड़ने के लिए, यानी फर्स्ट बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। चौथा क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एम एस एक्सेल का डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन होता है। देखिए दोस्तों ये एक्सटेंशन फाइल डिफॉल्ट फाइल के एक्सटेंशन CPCT के एग्जाम को जो सात तारीख को एग्जाम हुआ था उसमें पूछे गए थे, तो आप लोग इनका नोट करिए और इनके सारे फाइलों के एक्सटेंशन आप लोग याद करिए। मैं इसकी एक अलग से क्लास लेके आऊँगा कि जिसमें सारे फाइलों के एक्सटेंशन और डिफॉल्ट डिफॉल्ट फाइल के एक्सटेंशन हो। आइए देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या है। पहला है ए है dot X L S X और B dot X L S X और C dot X L S X और डी है हमारा X L S S X L S L S. तो हमारा जो दोस्तों सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों हमारा ए, यानी हमारा हो जाएगा X L S X X L X X. तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। पांचवा क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एम एस एक्सेल में हर खाली हर दोस्तों क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में हर खाली स्थान का अपना अपना एड्रेस होता है। एम एस एक्सेल में हर का अपना अपना खाली स्थान होता है, यानी किसका खाली स्थान का अपना अपना एड्रेस होता है। तो देखते हैं हमारे ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शन ए है A menu bar, B sheet और सी सेल और डी फंक्शन। जो हमारा सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा सी, यानी हमारा सी ऑप्शन ही बिल्कुल सही हो जाएगा, सेल। आइए चलते हैं हम अपने छठवां क्वेश्चन है, छठवां क्वेश्चन है ms office में किस सॉफ्टवेयर में चेंज केस ऑप्शन नहीं होता है? आइए देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या है। ऑप्शन ए है M S Excel, B M S PowerPoint और सी है हमारा एम एस वर्ड और डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा वह फर्स्ट हो जाएगा दोस्तों, यानी एम एस एक्सेल में चेंज केस ऑप्शन नहीं दिया गया होता है। आइए चलते हैं इसके साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। सातवां क्वेश्चन हमारा ये है दोस्तों, क्वेश्चन देखते हैं, एम एस एक्सेल कंप्यूटर पर खुलने के बाद कितनी सीट प्रदर्शित करता है? एम एस एक्सेल कंप्यूटर पर खुलने के बाद कितनी सीट प्रदर्शित करता है? ऑप्शन देखते हैं, ए एक, बी दो, सी थ्री और डी चार। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा सी यानी तीन। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। आठवां क्वेश्चन है हमारा, आठवां क्वेश्चन है एक्सेल की एक वर्क शीट में कितने कॉलम होते हैं? एक्सेल की एक वर्क शीट में कितने कॉलम होते हैं? ऑप्शन देखते हैं, ए 260 कॉलम, बी 265, सी 266 कॉलम और डी 256। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा डी यानी 256 कॉलम होते हैं। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है हमारा एम एस एक्सेल का सही फॉर्मूला चुनें। देखिए इसमें एम एस एक्सेल का सही फॉर्मूला चुनना है, तो देखते हैं कौन कौन से फॉर्मूले दिए गए हैं। ए है, पहला है, आप देख ही रहे होंगे सम बराबर कोष्टक बी वन और इसको बोलते हैं अनुपात, और सी रेशियो भी इंग्लिश में बोलते हैं, और सी वन कोष्टक बंद, और बी है दोस्तों बराबर सम कोष्टक बी वन और अनुपात सी वन कोष्टक बंद, और सी हो जाएगा सम कोष्टक और बी वन अनुपात सी वन कोष्टक बंद, और डी हो जाएगा दोस्तों प्लस सम कोष्टक बी वन अनुपात सी वन। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा, इसमें से सही फॉर्मूला है दोस्तों वह हो जाएगा बी, यानी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये एम एस एक्सेल का एक बिल्कुल सही फॉर्मूला है और बाकी के फॉर्मूले में कुछ ना कुछ मिस्टेक है। आइए चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है हमारा एक्सेल में प्रिंट प्रीव्यू देखने की शॉर्टकट की है। एम एस एक्सेल में प्रिंट प्रीव्यू देखने की शॉर्टकट की है। आइए देखते हैं ऑप्शंस क्या हैं। ए है control plus F five, B control plus F three और सी है कंट्रोल प्लस एफ टेन और डी है कंट्रोल प्लस एफ टू। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह दोस्तों हो जाएगा हमारा डी, यानी कंट्रोल प्लस एफ टू हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। ग्यारहवां क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्न में से कौन सा एक्सेल फॉर्मूला है जिसके माध्यम से एक्सेल शीट पर बड़ी वैल्यू देखी जाती है?
निम्न में से एक्सेल का एक्सेल का फॉर्मूला है जिसके माध्यम से एक्सेल शीट पर सबसे बड़ी वैल्यू देखी जाती है। आइए दोस्तों इनके ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए है बराबर मिन कोष्टक दोनों तरफ से बंद, बी बराबर मैक्स और कोष्टक बंद दोनों तरफ से, और सी बराबर एवरेज कोष्टक बंद, और डी बराबर ए बी एस कोष्टक बंद। आइए देखते हैं जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा मैक्स, यानी हमारा बी हो जाएगा बिल्कुल सही, बराबर मैक्स दोनों तरफ से कोष्टक बंद। आइए चलते हैं इसके साथ अगले क्वेश्चन पर। हमारा बारहवां क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल की सीट की एक सेल में कितने वर्ड लिखे जा सकते हैं? एम एस एक्सेल की एक सीट की एक सेल में कितने शब्द लिखे जा सकते हैं? तो देखते हैं, ऑप्शन है इकतीस हज़ार छः सौ सत्तावन और बी बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ और सी तैंतीस हज़ार छः सौ इकतालीस और डी कितने भी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारे बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ, बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ यानी बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए चलते हैं इसके साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर, और तेरहवां क्वेश्चन हमारा ये रहा। हमारा एम एस एक्सेल की एक सीट में कितने रो और कॉलम होते हैं? आइए देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। पहला ए है पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस रो और पाँच दो सौ छप्पन कॉलम, और दूसरा बी है हमारा पैंसठ हज़ार पाँच सौ रो और दो सौ पचास कॉलम, और सी है अठहत्तर हज़ार नौ सौ पैंसठ रो और दो सौ अंठावन कॉलम, और डी है साठ हज़ार दो सौ चौवन रो और दो सौ साठ कॉलम। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह फर्स्ट ही हो जाएगा दोस्तों, पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस रो और दो सौ छप्पन कॉलम। देखिए ये ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि अब जो latest version M S Excel का आ गया है उस उसके स्प्रेडशीट में दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो और सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम होते हैं। आइए चलते हैं इसके साथ हम अपने चौदहवें क्वेश्चन पर। चौदहवां क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एम एस एक्सेल का पहला संस्करण कब आया था? एम एस एक्सेल का पहला संस्करण कब आया था? ऑप्शन देखते हैं, पहला उन्नीस सौ चौरासी, बी उन्नीस सौ पचासी और सी उन्नीस सौ नब्बे और डी उन्नीस सौ चौरानवे। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बी, यानी हमारा हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी, बिल्कुल सही आंसर। आइए चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा, एम एस एक्सेल या वर्ड में फाइंड फंक्शन के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं? ऑप्शंस देखते हैं, ए है शब्द को डिलीट कर सकते हैं, बी शब्द को फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, शब्द को बदल सकते हैं और डी शब्द को खोज सकते हैं।
हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा शब्द को खोज सकते हैं, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। इसी के साथ चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। सोलहवां क्वेश्चन है हमारा, एक्सेल में आप निगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव वैल्यू के लिए किस फॉर्मूले का उपयोग करेंगे? एम एस एक्सेल में आप नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव वैल्यू में परिवर्तित करने के लिए किस फॉर्मूले का उपयोग करेंगे? आइए देखते हैं ऑप्शंस क्या है। इसमें ऑप्शन ए है बराबर पावर, बी बराबर मैक्स और सी बराबर ए बी एस और डी हमारा बराबर ट्रिम। तो देखते हैं इसका हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों हमारा सी, यानी हमारा बराबर ए बी एस के द्वारा हम निगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव वैल्यू के में परिवर्तित कर सकते हैं। आइए चलते हैं हम अपने क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में शब्द या नंबर को खाली स्थान फंक्शन के माध्यम से नियंत्रित किया जा सकता है। ऑप्शन देखते हैं, ए है कंडीशन फॉर्मेटिंग और बी डाटा वैलिडेशन और सी है कंसो, कंसो, कंसोलिडेट और डी है हमारा फॉर्मेट प्रिंटर। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा बी, यानी डाटा वैलिडेशन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए चलते हैं इसी के साथ अगले क्वेश्चन पर। अठारहवां क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल की करंट सीट में करंट डेट और टाइम जोड़ने के लिए इनमें से कौन सा फॉर्मूले का उपयोग किया जाएगा? ऑप्शंस देखते हैं, ऑप्शंस क्या हैं इनके। पहला ए है बराबर मैक्स, बी बराबर नौ और सी बराबर ए बी एस और डी है हमारा बराबर सम। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा बी, यानी बराबर नौ। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। उन्नीसवां क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में सबसे बड़ी वैल्यू निकालने के लिए किस फॉर्मूले का उपयोग करते हैं? एम एस एक्सेल में सबसे बड़ी वैल्यू निकालने के लिए किस फॉर्मूले का उपयोग किया जाएगा? आइए देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शन ए है बराबर सम, बी बराबर मैक्स, सी बराबर ए बी एस और डी बराबर मिन। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा बी, यानी बराबर मैक्स हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए चलते हैं इसके साथ अगले क्वेश्चन पर। बीसवां क्वेश्चन है हमारा, एक्सेल में इनमें से कौन सा फॉर्मूला मैट्रिक आंसर निकालने के लिए उपयोग किया जाता है? आइए ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए है बराबर लेन, बी बराबर मैमुलेट और हमारा सी है ट्रिम और डी बराबर सम। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा हमारा बी, यानी कहाँ है हमारा बी ऑप्शन जी है, बी हो जाएगा बिल्कुल हमारा सही आंसर। आइए चलते हैं इसके साथ हम अपने इक्कीसवें क्वेश्चन पर। इक्कीसवां क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एम एस एक्सेल का सही एड्रेस चयन करें। एम एस एक्सेल का सही एड्रेस चयन करना है। आइए देखते हैं ऑप्शंस क्या है। ए वन ए और बी ए वन और सी बराबर ए वन। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह बी हो जाएगा दोस्तों, आपको मालूम ही होगा ए वन सेल का सही एड्रेस है। आइए चलते हैं इसके साथ अगले क्वेश्चन पर। हमारा बाईसवां क्वेश्चन है, फाइल फोल्डर, फाइल या फोल्डर का नाम बदलने की शॉर्टकट की है। फाइल या फोल्डर की नाम बदलने की शॉर्टकट की है एम एस एक्सेल में। आइए देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं दोस्तों। ऑप्शन ए है F two, B F three और सी एफ सिक्स और डी एफ ट्वेल्व।
हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा ए यानी एफ टू के द्वारा हम अपना फाइल का नाम बदल सकते हैं, फाइल या फोल्डर का। आइए चलते हैं इसी के साथ अगले क्वेश्चन पर। तेईसवां क्वेश्चन हमारा, एक्सेल में ए वन बी वन एक खाली स्थान है। एक्सेल में ए वन बी वन एक खाली स्थान है। ऑप्शन देखते हैं, cell address, B formula, C function, D formatting. हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा हमारा ए यानी सेल एड्रेस, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आइए चलते हैं इसी के साथ अगले क्वेश्चन पर और हमारा चौबीसवां क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल का निर्माण किस कंपनी ने किया था? एम एस एक्सेल का निर्माण किस कंपनी ने किया था? आइए देखते हैं हमारे ऑप्शंस क्या हैं। ए है ए बोर्ड, ए डॉब और बी है Google, C Microsoft, D Apple. तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह आपको मालूम ही होगा, माइक्रोसॉफ्ट ने किया था, यानी सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ये चलते हैं इसके साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। पच्चीसवां क्वेश्चन है हमारा, एक्सेल में सीट के अंदर एक सेल से एक सेल को दूसरी सेल से जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है। एक्सेल के एक्सेल में सीट के अंदर एक सेल को दूसरी सेल में जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है। आइए इनके ऑप्शंस देखते हैं, इनके ऑप्शंस क्या हैं। A wrap text, B format printer और डी डाटा वैलिडेशन और हमारा डी है मर्ज। आपको मालूम ही होगा इसका सही आंसर क्या है, हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी मर्ज के द्वारा हम जोड़ सकते हैं। आइए चलते हैं इसके साथ हम अपने छब्बीसवें क्वेश्चन पर। छब्बीसवां क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में सबसे छोटी वैल्यू निकालने के लिए किस फॉर्मूले का उपयोग किया जाएगा? एम एस एक्सेल में सबसे छोटी वैल्यू निकालने के लिए किस फॉर्मूले का उपयोग किया जाएगा? आइए देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। ए बराबर सम, बी बराबर मैक्स और सी बराबर ए बी एस और डी है हमारा बी बराबर मिन। आप शॉर्टकट की इन ऑप्शन से समझ गए होंगे हमारा सही आंसर कौन है, डी हो हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही आंसर बराबर मिन हमारा सही आंसर हो जाएगा। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने सत्ताईसवें क्वेश्चन पर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, एम एस एक्सेल 2010 में एफ फोर का कार्य करता है। क्या कार्य करता है 2010 में एफ फोर? आइए देखते हैं इनके ऑप्शन क्या है। ए है एडिट, बी पेस्ट और सी रीडू और डी कॉपी। जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वह आपको मालूम ही होगा, हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी रीडू। आइए हमारा जो अट्ठाईसवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा एम एस एक्सेल 2010 में मैक्सिमाइज बटन, मैक्सिमाइज बटन किस पर स्थित होता है? तो ऑप्शन देखते हैं इनके ऑप्शन नीचे दाएं ए है नीचे दाएं और कोने, और बी हमारा नीचे बाएं और कोने, और सी है ऊपर दाएं और कोने, और डी है ऊपर बाएं और कोने। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऊपर दाएं और कोने, ऊपर दाएं और कोने, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। उनतीसवां क्वेश्चन है हमारा, एम एस एक्सेल 2007 में मल्टीपल सीटों से एक सीट में डेटा को संयोजित, संक्षिप्त और सं, संसारित करने के, करने को इस रूप में जाना है। एक बार क्वेश्चन फिर से देख लेते हैं। एम एस एक्सेल 2007 में मल्टीपल सीटों से एक सीट में डेटा को संयोजित, संक्षिप्त और सारांशित करने को इस रूप में जाना जाता है। आइए इनके ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शंस क्या हैं इनके? ए है वैलिडेटिंग डेटा और बी है हमारा कॉम्बिनिंग डेटा और सी है कंसोलिडेटिंग डेटा और डी है हमारा कोलैप्सिंग डेटा। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा कंसोलिडेटिंग डेटा। कंसोलिडेटिंग डेटा हमारा यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए चलते हैं इसी के साथ हम अपने अगले क्वेश्चन पर। हमारा जो आज का आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों वह ये है, एम एस एक्सेल 2010 में चयनित पंक्ति यानी सिलेक्टेड रो को हाइड करने के लिए उपयोग की जाने वाली शॉर्टकट की है। देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। ए कंट्रोल प्लस नाइन और बी है कंट्रोल प्लस सिक्स और सी है कंट्रोल प्लस एट और डी है कंट्रोल प्लस सेवन। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा कंट्रोल प्लस नाइन के द्वारा हम हाइड कर सकते हैं। दोस्तों इसके साथ हमारी क्लास पूरी होती है। उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी। आइए मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़िए लिखिए टाइपिंग कीजिए। नमस्कार दोस्तों।